अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अखंड मंथन। आगे क्या होने वाला है वेब सीरीज में आज हम बताने जा रहे हैं कि किस प्रकार से इजराइल और हमास के युद्ध में अब कई बड़े देशों की एंट्री होने जा रही है। किस प्रकार से अब रूस भी इस युद्ध में कूदने वाला है, किस प्रकार से अमेरिका इजराइल के साथ उसकी सुरक्षा में मजबूती लाने के लिए अपने सबसे शक्तिशाली ड्रोन को उतारने जा रहा है और अभी तक इस युद्ध में क्या-क्या घटनाएं घटी हैं, आज हम करेंगे इसी पर विश्लेषण। तो जैसा कि आप जानते हैं कि इजराइल और ईरान के बीच भी अब तनाव गहराता जा रहा है। रविवार को ईरान ने अमेरिका तक को खुली धमकी दे दी है। इस बीच अमेरिका और इजराइल दोनों मिलकर ईरान पर हमले का प्लान बनाने में जुटे हैं। आज से लगभग तेरह दिन पहले एक अक्टूबर को ईरान ने इजराइल पर 180 से अधिक बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला किया था। इजराइल इसी हमले का जवाब देने की अब तैयारी में जुटा है। इजराइल से तनाव के बीच अब ईरान ने अमेरिका को खुली चेतावनी या दूसरी भाषा में कहें तो धमकी दे डाली है। ईरान ने अमेरिका को इजराइल से दूर रहने को कहा है। ईरान ने स्पष्ट रूप से कहा है कि वह अपने हितों की रक्षा के लिए किसी भी सीमा तक जा सकता है। एक अक्टूबर को ईरान ने इजराइल पर 180 से अधिक बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला करके अपने आने वाले मूव की भी जानकारी दे दी थी। इसके बाद इजराइल ने पलटवार की कसम खाई थी। माना जा रहा है कि इजराइल किसी भी समय ईरान पर कोई बहुत बड़ा दिल दहला देने वाला हमला कर सकता है। मगर इस बीच अमेरिका इजराइल को सैन्य मदद देने पर गंभीरता से विचार कर रहा है। अमेरिका की इसी पहल पर ईरान ने अब आपत्ति जताई है और उसे इजराइल से दूर रहने की सलाह दे डाली है। टाइम्स ऑफ इजराइल की रिपोर्ट के अनुसार ईरान ने अमेरिका को खुली धमकी दी है कि वह अपने सैनिकों को इजराइल से दूर रखे। रिपोर्ट के अनुसार ईरान के विदेश मंत्री अब्बास अराघची ने कहा है कि इजराइल को अमेरिका रिकॉर्ड मात्रा में हथियार पहुंचा रहा है। इसके अलावा अब वह इजराइल में मिसाइल डिफेंस सिस्टम भी लगाने की बात कर रहा है। इसके संचालन के लिए वो अपने सैनिकों की भी तैनाती करने जा रहा है और इस तरह से अमेरिका ईरान के जीवन को भी खतरे में डालने जा रहा है। ईरान ने यह भी कहा है कि क्षेत्र में व्यापक युद्ध रोकने की खातिर जबरदस्त कोशिश भी की जा रही है, मगर उसने ये स्पष्ट कर दिया है कि वो अपने लोगों की रक्षा और हितों की सुरक्षा करने के लिए किसी भी सीमा तक जा सकता है। इस बीच जानकारी सामने आई है कि इजराइल एक सूची बना रहा है। इसमें ईरान के उन स्थानों के नाम हैं जहां पर हमले की योजना बन रही है।
इजराइल इन दोनों ईरान पर हमले की योजना तैयार कर रहा है। इस प्लान में अमेरिका भी साथ दे रहा है। यद्यपि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने स्पष्ट कर दिया है कि वह ईरानी तेल संयंत्रों और परमाणु कार्यक्रम पर हमले के पक्ष में नहीं है। हालांकि इजराइल ने अमेरिका को यह नहीं बताया है कि वह हमला कब, कहां और कैसे करने वाला है। इस बीच America terminal high altitude area defence system यानी थाड को इजराइल में तैनात करने पर विचार कर रहा है। ये अमेरिका का उन्नत एयर डिफेंस सिस्टम है। विशेष बात यह है कि ये सिस्टम ईरान की बैलिस्टिक मिसाइलों को मार गिराने में सक्षम है। यद्यपि सिस्टम के संचालन का तकनीकी ज्ञान अमेरिकी सैनिकों के पास ही है। ऐसे में अमेरिका को इजराइल में अब अपने सैनिक भी तैनात करने होंगे। अब ईरान अमेरिका के इसी चाल का विरोध कर रहा है। गाजा में इजराइल और हमास के बीच संघर्ष में अब तक करीब बयालीस हजार फिलिस्तीनी मारे जा चुके हैं। वहीं सत्तानवे हजार सात सौ बीस घायल हैं। हजारों की संख्या में लोग लापता हैं। मगर अब जंग का जो दायरा है वो लेबनान और ईरान तक बढ़ गया है। लेबनान में इजरायली हमले लगातार चल रहे हैं। इसी बीच आशंका व्यक्त की जा रही है कि इजराइल किसी भी समय ईरान पर बड़ा हमला कर सकता है। इजराइल और ईरान के बीच तनाव अब चरम पर है। इस बीच रूस ने बड़ा बयान दिया है। अब सवाल उठ रहा है कि क्या पुतिन भी इस नए युद्ध में सीधे एंट्री करने के मूड में हैं? इजराइल के विरुद्ध और ईरान के साथ खुलकर अब रूस के आ जाने से ये युद्ध और भी घातक हो सकता है। रूस ने इजराइल को उकसाने के लिए पश्चिमी देशों की आलोचना की है। माना जा रहा है कि इजराइल किसी भी समय ईरान पर जवाबी हमला कर सकता है, मगर रूस ने इस हमले से पहले कड़ी चेतावनी दे दी है। लाओस के विएंतियाने में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में रूसी विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव ने कहा कि इजरायली हमले से क्षेत्र में तनाव बढ़ने के आसार हैं। उन्होंने कहा कि अगर ईरान के असैन्य परमाणु प्रतिष्ठानों पर हमला करने की कोई धमकी दी गई है तो इसे अंतर्राष्ट्रीय समुदाय गंभीर उकसावे के रूप में देखेगा। रूसी विदेश मंत्री ने आगे कहा कि मौजूदा तनाव के बावजूद अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी आईएईए के पास इस बात का कोई सबूत नहीं है कि ईरान के परमाणु कार्यक्रम का सैन्यीकरण किया जा रहा है। हम यानी रूस अपना रुख तथ्यों पर आधारित करते हैं। हर देश में आपको ऐसे राजनेता और सांसद मिल जाएंगे जो ऐसे विचार व्यक्त कर सकते हैं, मगर ये आवश्यक नहीं कि उनके विचार देश की सरकार की वास्तविक नीतियों से मेल खाते हों। हमने पहले भी ये पैटर्न देखा है। इजराइल ने ईरान पर बदले की कार्रवाई की कसम खाई है। रिपोर्ट्स के अनुसार इजराइल का ईरान पर हमला अधिक घातक होगा। कहा जा रहा है कि इजराइल ईरान के परमाणु कार्यक्रम और तेल संयंत्रों पर भी हमला करने की योजना पर काम कर रहा है। यद्यपि ईरान ने भी धमकी दी है कि अगर इजराइल ने जवाबी कार्रवाई की तो इस बार वह और भी मुंह तोड़ जवाब देने वाला है।
इधर अमेरिका अब इजराइल को ईरान के हमलों से बचाने के प्लान में तेजी से जुट गया है। इजराइल के जवाबी कार्रवाई से पहले ही अमेरिका वहां अपना एयर डिफेंस सिस्टम तैनात करने जा रहा है। इतना ही नहीं, अमेरिकी सैनिकों की भी वहां तैनाती की जाएगी। दरअसल इस सिस्टम का संचालन अमेरिकी सैनिक ही करते हैं। राष्ट्रपति जो बाइडेन ने अमेरिका में थाड सिस्टम की तैनाती का निर्देश तो दे ही दिया है। एक दिन पहले ही रूस ने इजराइल को भी चेतावनी दे डाली थी कि वह ईरान पर हमले की हिम्मत ना करे। इस बीच अमेरिका इजराइल को सैन्य मदद देने की तैयारी में पूरी तरह से जुट गया है। अमेरिका इजराइल में अपनी उन्नत एंटी बैलिस्टिक मिसाइल रक्षा प्रणाली को भेजने की पूरी तैयारी कर चुका है। अमेरिका इस सिस्टम की तैनाती इस कारण से कर रहा है ताकि ईरान पर जवाबी हमले के बाद इजराइल की सुरक्षा की जा सके। इस बीच ईरान ने अमेरिका को चेतावनी दी है कि वह अपनी सेना को इजराइल से दूर रखे। अमेरिका जल्द ही इजराइल में terminal high altitude area defence यानी थाड एयर सिस्टम को तैनात कर देगा। ये सिस्टम ईरान की बैलिस्टिक मिसाइलों को रोकने में सक्षम है। रविवार को पेंटागन के प्रेस सचिव पैट राइडर ने एक बयान में कहा कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के निर्देश पर रक्षा सचिव लॉयड ऑस्टिन ने 13 अप्रैल और 1 अक्टूबर को इजराइल पर ईरान के हमलों के बाद से ही इजराइल की हवाई सुरक्षा को मजबूत करने के उद्देश्य से वहां एक terminal high altitude area defence battery और अमेरिकी सैनिकों की टीम की तैनाती के आदेश दे दिए थे। इस बीच ईरान ने अमेरिका को चेतावनी भी दी थी कि वह इजराइल से अपनी सेनाओं को दूर ही रखे। ईरान ने यह चेतावनी अमेरिका की अपने अत्याधुनिक एयर डिफेंस सिस्टम थाड की इजराइल में तैनाती की योजना पर भी दी है। ऐसे में ईरान या उसके समर्थित संगठनों के इजराइल पर हमले की चपेट में अमेरिकी सैनिक भी आ सकते हैं। ईरान ने कहा है कि वह अपने सैनिकों की सुरक्षा के दृष्टिगत अमेरिका उन्हें इजराइल में तैनात नहीं करे। 1 अक्टूबर को ईरान ने इजराइल पर 180 से अधिक बैलिस्टिक मिसाइलों के साथ एक साथ हमला बोला था। इसमें अधिकांश मिसाइलों को इजराइल और अमेरिका ने मार गिराया था, मगर कुछ मिसाइलें इजराइल के एयर डिफेंस सिस्टम को भेदने में सफल रही थीं। अब ईरानी हमले के जवाब में इजराइल ने भी बड़ी कार्रवाई की धमकी दे डाली है। इजराइल बड़े हमले की तैयारी में है। वह ईरान में हमलों वाली जगहों की एक सूची बना रहा है। इधर इजराइल ने सोमवार को गाजा पट्टी में व्यापक हवाई हमले किए, जो कि हमास के हमलों के जवाब में थे। इन हमलों में इजरायली वायुसेना ने गाजा सिटी के कई हिस्सों को निशाना बनाया, खासकर अल फुरकान इलाके में, जिसे हमास का एक महत्वपूर्ण केंद्र माना जाता है। इस दौरान गाजा से भी इजराइल की ओर रॉकेट दागे गए। इजराइल के दक्षिणी हिस्सों में विशेषकर अस्केलान और आसपास के क्षेत्रों में रॉकेट हमलों की चेतावनी के सायरन बजते हुए सुने गए।
एक रिपोर्ट के अनुसार इजरायल ने दक्षिणी लेबनान की सीमा के पास स्थित कुछ ठिकानों पर भी हमले किए हैं, जहां से हिजबुल्लाह के लड़ाके सक्रिय थे। हिजबुल्लाह द्वारा किए गए ड्रोन हमलों के बाद ये हमला और भी तेज हो गया है, जिसमें इजरायली सैन्य ठिकानों को निशाना बनाया गया था। ये संघर्ष अभी और तेजी से होने वाला है और इसमें दोनों पक्षों द्वारा की जा रही सैन्य गतिविधियों की गति और पैमाने को देखते हुए स्थिति के और भी गंभीर और हिंसक होने की आशंका व्यक्त की जा रही है। तो जैसा कि हमने आपको बहुत पहले ही इस बात के लिए आगाह कर दिया था कि 15 दिन के अंतराल पर जो सूर्य और चंद्र ग्रहण लगा है और जो इस वर्ष 13 दिन का जो महाभारत वाला जो पक्ष लगा है, यही जो है एक बड़े युद्ध का संकेत कर रहा है। और आप देख सकते हैं कि अब ईरान इजराइल के इस युद्ध में अब अमेरिका की भी एंट्री हो चुकी है और उधर ईरान ने अमेरिका को एक तरह से खुलेआम चेतावनी दे दी है कि अगर अमेरिका इस युद्ध में हस्तक्षेप करता है तो वह उसके सैनिकों के लिए अच्छा नहीं होगा। और अगर ईरान के द्वारा अमेरिकी सैनिकों को तनिक भी नुकसान पहुंचा तो आप समझ सकते हैं कि ये युद्ध और कितना विध्वंसक हो सकता है, क्योंकि ईरान और अमेरिका के संबंध पहले से भी अच्छे नहीं रहे हैं। ऐसे में अगर अमेरिकी सैनिकों पर ईरान के द्वारा कोई बड़ा हमला या बड़ी कार्रवाई की जाती है तो इससे अमेरिका तिलमिला जाएगा और उसके बाद उसका जो कदम होगा वो बहुत ही घातक होने वाला है। तो आज विश्व युद्ध के इस विशेष वेब सीरीज के इस अंक में आज बस इतना ही। हम आपको बराबर अपडेट कर रहे हैं कि इस युद्ध में किस किस की एंट्री धीरे धीरे होती जा रही है और यही हमने आपको पहले भी कहा था कि विश्व युद्ध जो है, जो तीसरा विश्व युद्ध है, वो अचानक से आरंभ नहीं होगा, बल्कि इसमें धीरे धीरे एक एक देश एंट्री करते जाएंगे। उधर चीन ताइवान पर अपने ड्रोन और हवाई हमलों से एक तरह से ताइवान को घेर चुका है और ताइवान के राष्ट्रपति को एक तरह से नज़र बंद करने का भी प्रयास करना आरंभ कर दिया है। तो अगर चीन द्वारा ताइवान के राष्ट्रपति पर अगर कोई भी इस तरह की कार्रवाई की जाती है तो फिर आप समझ लीजिए कि इस भारत के पड़ोसी देश में भी एक बड़ी हिंसक कार्रवाई आरंभ हो जाएगी और इसके बाद अमेरिका को ताइवान को बचाने के लिए सीधा हस्तक्षेप करना होगा दक्षिणी चीन सागर में और इस तरह से फिर दक्षिणी चीन सागर के आसपास के देश भी इस युद्ध में सम्मिलित हो जाएंगे और भारत को भी चाहे अनचाहे इस युद्ध में सम्मिलित होना पड़ेगा, क्योंकि अमेरिका तभी चीन पर कार्रवाई कर पाएगा जब भारत उसे एयरबेस उपलब्ध कराए।
तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि ये कोई उपहास या कोई विवाद का या कोई मजाक का विषय नहीं है। विश्व की स्थिति इस समय बहुत जटिल होती जा रही है और ये संघर्ष धीरे-धीरे एक निर्णायक मोड़ पर तो पहुंचता दिखाई दे रहा है, लेकिन ये निर्णायक मोड़ किसी भयानक हादसे के बाद ही आएगा और ये युद्ध मानवता की एक बड़ी बलि देने के बाद ही समाप्त होने वाला है। तो आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए हमें अनुमति दें। धन्यवाद, नमस्कार।